तो गाइज मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को हम लोग सबसे पहले SummerSlam की New Stage Leak देखते हुए, या फिर ऐसा बोलूँ मैं new setup leak, because stage के नाम पे इन्होंने कुछ नहीं बनाया। सेटअप लीक मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे रिंग इन्होंने भाई बिल्ड कर दिया। लास्ट टाइम हमने देखा था तो ऐसा कुछ भी नहीं था, लेकिन इस बार रिंग बन चुका है। इसके ऊपर जो ट्रॉन स्क्रीन है आप देख रहे होगे, ये पहले ग्राउंड पे थी लास्ट अपडेट के साथ में, लेकिन अभी ये ऊपर जा चुकी है, यानी ये भी सेटअप हो चुका है। इसके ऊपर कैनोपी है जो कि इस पिक्चर में आपको साफ दिखेगा नहीं, लेकिन है, जो कि इनको बरसात वगैरह से सेफ रखेगी अगर वर्स्ट केस सीनेरियो में बारिश हो जाती है तो। बाकी इन्होंने रैंप भी लगा दिया, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो अभी क्लीन नहीं पता चल रहा है, बट I do think यहाँ पे रैंप है। एंड ये कर्व रैंप होने वाला, बाय the way मैंने रसल टिक्स से देख के कंफर्म करा, ये कर्व रैंप होगा। उनकी सीटिंग चार्ट पे भी इस चीज़ को आप क्लियरली विजिबली देख सकते होगे। अब अभी के हिसाब से भाई यहाँ पे अगर आप देखोगे तो WWE ने कुछ भी स्पेशल नहीं करा है। वैसे यहाँ पे कुछ कर भी नहीं सकते। कई बार हमने देखा है कि WrestleMania के मामले में WWE इन एरियाज को भी कुछ स्पेशल बना देती है, लाइक ये जो कैनोपी है, जो कैनोपी टॉप है उसको स्पेशल बना देती है। WrestleMania 33 वाला कौन ही भूल सकता है। तो SummerSlam में तो ये वैसे भी नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे आप कुछ एक्सपेक्ट कर सकते थे अगर एंट्रेंस पे कुछ नहीं कर रहे हैं तो। वैसे एंट्रेंस पे तो कुछ भी नहीं कर रहे भाई, बहुत टाइम से कुछ नहीं कर रहे हैं। अब डिपेंड करता है इवेंट पे, अगर इवेंट अच्छा होता है तो then ठीक है भाई, सब लोग भूल जाएंगे सब कुछ कि कैसा था स्टेज कैसा नहीं। लेकिन अगर इवेंट बेकार रहेगा तो स्टेज के साथ इवेंट भी बेकार, तो फिर तो भाई लोग पूरा SummerSlam ही भूल जाएंगे कि कैसा गया कैसा नहीं। अभी के हिसाब से सिर्फ बैरिकेडिंग करनी बाकी है, बाकी सब कुछ इन्होंने सेटअप कर दिया है, इसके अलावा कुछ करना बाकी रह नहीं गया। ये भाई New Stage Leak, साथ में कोडी भी एक पिक्चर शेयर करते हैं, लेकिन वहाँ पे ज़्यादा कुछ दिख नहीं रहा होता है, बट आप पिक्चर देख सकते हो कि अगर आप देखना चाहते हो तो। तो ये SummerSlam को लेकर सेटअप अपडेट जस्ट दो दिन पहले SummerSlam से, अभी SummerSlam परसों होने वाला है, कल स्मैकडाउन, उसके बाद SummerSlam, तो अभी दो दिन पहले ये हालात हैं। बाकी मुझे नहीं लगता यहाँ पे ज़्यादा कुछ इनको करना भी है तो ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत पीछे चल रहे हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Stone Cold स्टीव ऑस्टिन को लेके। तो भाई Stone Cold स्टीव ऑस्टिन एक बार फिर से टीज करते हैं कि वो WrestleMania में मे बी वापस से आ सकते हैं। WrestleMania 38 में हमने देखा था Stone Cold को, जहां पे वो फेस कर रहे थे केविन ओवेंस को। उसके बाद लगा नहीं कि कभी भी ये वापस कंपीट करेंगे, क्योंकि इन्होंने बीच में कह दिया था कि नहीं मैं नहीं करने वाला, आप अपने ड्रीम मैचेस भाई टू के ट्वेंटी टू या फिर टू के ट्वेंटी थ्री में खेलो, वहाँ पर खेलो, अभी उसके लिए वो चीज़ बनी है, लेकिन मैं इतना ज़्यादा कंपीट नहीं कर सकता। लेकिन वापस से ये टीज करते हैं WrestleMania 41 के लिए अपनी अपीयरेंस एटलीस्ट। The athletic के साथ बात करते हुए कहते हैं, आप देख सकते हो कि Stone Cold Steve Austin gave a tease for WrestleMania 41 in Las Vegas next year. I said I won't leave Nevada, it's hard to get me out of this state, but WrestleMania next year is in Vegas, that's in Nevada. कहते हैं कि मैंने पहले कह रखा है कि मैं नेवाडा लीव नहीं करने वाला, काफ़ी मुश्किल है किसी के लिए भी मुझे नेवाडा से बाहर निकालना, बट WrestleMania अगले साल वेगस में होने वाला है जो कि नेवाडा में है। तो इसका मतलब क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं रैटल स्नेक को कि वो WrestleMania 41 में आएंगे? वैसे WrestleMania 40 में भी आ सकते थे ये, लेकिन पता नहीं क्यों नहीं आए। इससे पहले भी टीजर्स थे, मतलब WrestleMania 40 से पहले, जैसे ये अभी टीज कर रहे हैं WrestleMania 41 के लिए, तो WrestleMania 40 से पहले भी टीजर्स थे, आपको याद होगा। कोई एक कमर्शियल आया था जहाँ पे एक पत्थर तोड़ रहे थे, तो लोग कह रहे थे भाई इन्होंने रॉक को ब्रेक कर दिया, तो शायद WrestleMania 40 में आएंगे। उसके बाद रिपोर्ट्स भी आई थी निकल के सामने कि ये आ सकते हैं, लेकिन बाद में इनको अंडरटेकर ने रिप्लेस कर दिया।
तो वहाँ पे एक अच्छा स्पॉट हो सकता था इनका रॉक के साथ में, लेकिन वहाँ पे ये नहीं आए। बट मे बी गैस हो सकता है WrestleMania 41 में Stone Cold आ सकते हैं। अब आपसे क्वेश्चन है कि अगर एक मैच के लिए आते हैं, जो कि मुझे थोड़ा सा अनलाइकली लगता है, लेकिन सपोज आते हैं, अगर एक मैच के लिए आते हैं तो किसको फेस करना चाहिए Stone Cold को? लेकिन अगर एक सेगमेंट के लिए आते हैं, सिर्फ अपीयर होते just for the sake of appearing, तो देन किसके साथ इनको सेगमेंट देना चाहिए, ये भी आप कमेंट करके बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में, जो कि मार्क हेनरी के बेटे को लेके। Mark Henry world strongest man कहते थे एक टाइम पे इनको, अब तो खैर वो दौर चला गया, मार्क हेनरी काफ़ी ओल्ड हो गए, लेकिन भाई अब इनकी लेगेसी WWE के अंदर और कोई नहीं बल्कि इनका खुद का बेटा कंटिन्यू कर सकता है, बिकॉज इनके बेटे ने WWE के साथ डील साइन कर ली है एंड वो WWE के साथ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आ चुके हैं। आप ये देख सकते होगे कहा जा रहा है Mark Henry son Jacob Henry has announced that he has officially signed with WWE। Jacob Henry है इनका नाम एंड अभी देख के तो भाई काफ़ी यंगर लग रहे हैं, बहुत यंगर लग रहे हैं, मतलब इनको टाइम नहीं लगता भाई ग्रो होने में। हमने डोमिनिक को देखा भाई कि डोमिनिक ऐसा लगा कि 15 साल से सीधा 25 साल के हो गए, तो इनको टाइम नहीं लगता। ये मुझे लगता है एक साल के अंदर मार्क हेनरी की तरह दिखने लगेंगे। Jacob Henry WWE के साथ साइन कर चुके हैं, अभी इनके लिए भाई सारी फैसिलिटी वगैरह इनेबल हो चुकी होगी, परफॉर्मेंस सेंटर में जाएंगे, वहाँ पे वर्क करेंगे अपने ऊपर, बहुत कुछ होगा एंड उसके बाद ये अच्छे से भाई फुल्ली मान के चलो भाई WWE के लिए एक परफॉर्मर बन के आएंगे एंड उसके बाद धूम मचाएंगे, इतना तो मुझे बिलीव है मार्क हेनरी की लेगेसी कंटिन्यू करेंगे। तो एटलीस्ट कोई है जो मार्क हेनरी की भी लेगेसी कंटिन्यू करेगा एंड ये WWE के साथ साइन हो चुके हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि WWE के PLE Schedule को लेके। एक बार PLE Schedule देख लेते हैं गाइस। कल मैंने आपको बताया रात की वीडियो में कि सर्वाइवर सीरीज अनाउंस हो चुका है 30 नवंबर के लिए, जो कि होने वाला वैंकूवर कनाडा रॉजर्स एरेना से। अब ऐसे में ये आखिरी इवेंट होगा 2024 का PLE के तौर पे। कितने इवेंट्स अभी से लेके हमें वहां तक देखने को मिलने वाले हैं, तो SummerSlam आपको 2 दिन बाद देखने को मिलेगा 3 अगस्त को। उसके बाद बैश इन बर्लिन होने वाला है 31 अगस्त को, जो कि इंडिया में आपको 1 सितंबर को देखने को मिलेगा। यानी हमारे लिए टाइमिंग्स काफ़ी डिफरेंट होने वाली है। जैसे यहाँ पे अगस्त में 2 इवेंट्स हैं तो हमारे लिए अगस्त में एक SummerSlam है एंड सितंबर की स्टार्टिंग में बैश इन बर्लिन है जो कि जर्मनी से होगा। देन उसके बाद अक्टूबर अगले महीने बैड ब्लड होने वाला है, अगेन ये अमेरिका से होगा स्टेट फार्म एरेना से। देन उसके बाद क्राउन जूल होगा उसके अगले मंथ 2 नवंबर को, ये होगा सऊदी अरेबिया से हमेशा की तरह। देन उसके बाद सर्वाइवर सीरीज साल का आखिरी प्रीमियम लाइव इवेंट 30 नवंबर को होने वाला है वैंकूवर कनाडा से, जो कि इंडिया में आपको 1 दिसंबर को देखने को मिलेगा। यानी अगर आप इंडियन हो तो आपके लिए अच्छा है, हर महीने आपको कुछ ना कुछ देखने को मिलेगा। अभी SummerSlam आप देखोगे परसों, उसके बाद बैश इन बर्लिन देखोगे सितंबर के बिगिनिंग में पहले दिन, बैड ब्लड देखोगे अक्टूबर के स्टार्टिंग में, क्राउन जूल देखोगे नवंबर के स्टार्टिंग में एंड दिसंबर के स्टार्टिंग में पहले ही दिन आप देखोगे सर्वाइवर सीरीज। उसके बाद जनवरी के स्टार्टिंग में आपको नेटफ्लिक्स वाला मंडे नाइट रॉ देखने को मिलेगा, जो कि प्रीमियम लाइव इवेंट से कम नहीं होगा। उसके बाद देन आपको फेब में रॉयल रंबल देखने को मिलेगा एंड इस तरीके से WWE आगे बढ़ते जाएगी। अभी के हिसाब से ये है 2024 का बचा हुआ PLE Schedule। क्या सोचते हो इसके बारे में, क्या नहीं सोचते हो कमेंट करके बताना।
पूरा साल आपका पैक है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि अपनी आखिरी स्टोरी है, ट्राइबल चीफ Roman Reigns को लेकर है। क्या Roman Reigns के RETURN में एक और TWIST हमें देखने को मिल सकता है? इसके बारे में बात करते हैं मैट मॉर्गन, मैं आपको बताता हूँ क्या कहते हैं। लेकिन गाइस मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करो, आपने नहीं करा है तो, because SummerSlam काफी क्लोज है, सिर्फ 50 सब्सक्राइबर्स हम लोग दूर हैं 76.8 के से। यूं हो जाएंगे भाई, बस आप एक चुटकी बजाओ एंड उसके बाद आप चैनल पे आओ, एक्टिव रहो एंड आपको सारी अपडेट सबसे पहले मिलेगी, स्पेशली इतने क्रूशियल टाइम पे, इतने क्रूशियल सीजन पे। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आपको ऑल पे जरूर से सेट करके रखना चाहिए, बिकॉज यहाँ पे आपको WWE की फास्टेस्ट अपडेट्स मिलती है। टॉपिक पे जंप करते हैं वापस से, Roman Reigns के SummerSlam RETURN में क्या एक और TWIST हो सकता है? अभी तो वैसे 100% कंफर्म नहीं है कि Roman Reigns आने वाले हैं, लेकिन लोगों ने अपनी फैंटेसी चालू कर दी है। आप कमेंट करके बताना कि आपको कितना लगता है, कितने परसेंटेज चांसेस है कि रोमन आ सकते हैं। मुझे लगता है 50-50 है, अगर थोड़ा बढ़ाऊं तो 55-45 है। बाकी कहते हैं मैट मॉर्गन कि इनके according Roman Reigns baby face बन के नहीं वापस आने वाले। कहते हैं कि एक बहुत थिन लाइन है बेबी फेस फेस के बीच में। कहते हैं कि फेस और बेबी फेस सेम नहीं होता। कोडी रोड्स से बेबी फेस एंड अगर फेस की बात करोगे तो वो है कौन, तो सीएम पंक। कहते हैं कि बेबी फेस फेस में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, लेकिन एक काफ़ी थिन लाइन है। इनका कहना है कि Roman Reigns बेबी फेस बन के नहीं बल्कि फेस बन के वापस आ सकते हैं। तो जो लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि कोडी रोड्स को रिप्लेस कर देंगे Roman Reigns as the top baby face, तो ऐसा नहीं होने वाला है। रोमन का गिमिक या कंपेयर करते हैं कि शायद ये सीएम पंक की तरह हो सकता है, या फिर ऐसा बोलो इस फ्यूड के अंदर जिस तरीके से सेथ रॉलिंस हैं CM Punk Drew McIntyre Rollins वाली फ्यूड में, उसी तरीके से Roman Reigns हो सकते हैं अपने कमबैक के बाद। तो ये चीज़ काफ़ी सेंस बनाती है। लाइक मैं भी नहीं देखना चाहता कि Roman Reigns भाई बेबी फेस बन जाए बिग डॉग की तरह। रोमन का जो ये जो ऑरा है ना भाई, ये हील वाला ऑरा, ट्राइबल चीफ वाला ऑरा, ये बेबी फेस में सूट करेगा ही नहीं, चाहे कितना भी कैरी कर लो, कुछ भी कर लो, बेबी फेस की बात अलग हो जाती है। तो ऐसे में कहना है इनका कि रोमन फेस बन के आएंगे, बेबी फेस नहीं। And baby face and face के बीच में डिफरेंस बड़ा है, लेकिन कंपेयर करने में लाइन काफ़ी थिन आती है। इनके अकॉर्डिंग है ये सारी बातें, मैं तो अग्री करूंगा। इनका कहना है कि Roman Reigns फेस बन के आएगा, लेकिन होगा वो हील ही एक तरीके से, 90% उसके अंदर आपको हील टैक्टिक्स ही दिखेगी। क्या सोचता आप इसके बारे में कमेंट करके बताना। एंड आपको क्या लगता है कि क्या ये एक अच्छी चीज़ है या फिर बुरी चीज़, कमेंट कर देना भाई। मुझे लगता है ये एक अच्छी चीज़ है एंड ये एक TWIST हो सकता है जो कि शायद रोमन के RETURN के साथ आपको SummerSlam में अगर आते हैं तो देखने को मिल जाए। फिलहाल भाई इस वीडियो के लिए बस यही कुछ अपडेट्स थी। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी सही WWE की न्यूज़ इन्फॉर्मेशन सब कुछ टाइम टू टाइम जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।